नमस्कार साथियों, मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग से एक बड़ी खबर निकल करके आ रही है, जहां प्राइमरी स्कूल हो सकते हैं ऑफलाइन मोड में। तो साथियों, एक बड़ी खबर है मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग से, जहां कोरोना के बढ़ते प्रकरण को ऐसी आशंका जताई जा रही है कि अब प्राइमरी स्कूल बंद हो सकते हैं, अब ऑफलाइन पढ़ाई होगी। तो जानेंगे हम इसे डिटेल में। आप शिक्षा विभाग से संबंधित लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलिए, ताकि हमारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। चलिए साथियों, अब हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। साथियों, इस खबर को प्रमुखता से प्रकाशित किया है पीपल समाचार द्वारा और जैसा कि इसकी हेडिंग है, स्कूल में प्राइमरी कक्षाओं के ऑफलाइन संचालन पर जल्द ही लग सकती है रोक। तो दोस्तों, देखते हैं क्या स्कूल प्राइमरी स्कूल का जो संचालन हो रहा है वो बंद हो जाएगा क्या आगामी समय में इसे, जैसे कि इसमें दिया गया है। प्रदेश में पिछले कुछ दिनों से कोरोना पॉजिटिव के आंकड़े में लगातार इजाफा हो रहा है। इसमें भोपाल और इंदौर शहरों में सबसे ज़्यादा केस मिल रहे हैं। इसको लेकर के खासतौर से छोटे बच्चे, पेरेंट्स चिंतित हैं। नतीजन प्रदेश में प्राइमरी स्कूल बंद करने की मांग उठने लगी है। वहीं दूसरी ओर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा 50 प्रतिशत उपस्थिति करने के बाद विभागीय विभागीय अधिकारी इस संबंध में उच्च स्तर पर चर्चा कर रहे हैं। कोरोना संक्रमण की स्थिति पर लगातार नजर रखने के साथ ही विशेषज्ञों से इस विचार विमर्श किया जा रहा है कि इससे लगता है कि शीघ्र ही प्राइमरी स्कूल की कक्षाएं बंद की जा सकती हैं। गौरतलब है कि कुछ दिनों से पहले भोपाल, इंदौर में एक छात्रा को कोरोना पॉजिटिव मिली है। वहीं स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा सौ फीसदी उपस्थिति फिर छः दिन के भीतर ही उक्त आदेश को पलट करके पचास फीसदी उपस्थिति के साथ स्कूल कक्षाओं का संचालन के आदेश जारी किए गए हैं, लेकिन प्राइमरी स्कूल के बच्चों के लिए अभी तक किसी भी तरह का गाइडलाइन जारी नहीं किया गया है। इससे अभिभावक में असंतोष है। ऐसे अभिभावक पचास फीसदी उपस्थिति के बावजूद फिलहाल स्कूल बंद रखने और ऑनलाइन कक्षाएं ही जारी रखने की मांग कर रहे हैं। अधिकतर अभिभावक छोटी कक्षाओं में पढ़ने वाले बच्चों को स्कूल नहीं भेज रहे हैं और जो भेज रहे हैं उनमें से बहुत कमी आई है। स्कूल के मुद्दे को लेकर के फिलहाल अधिकारी कुछ भी बोलने से बच रहे हैं। इस संबंध में जब स्कूल शिक्षा विभाग की प्रमुख सचिव रश्मि अरुण समी से संपर्क करना चाहा तो उन्होंने फ़ोन नहीं उठाया। वहीं दूसरी ओर society for private school director Madhya Pradesh संस्थापक दीपक सिंह का कहना है कि अगर सरकार को लगता है कि बच्चे सिर्फ स्कूल में ही असुरक्षित हैं और अन्य जगहों पर सुरक्षित हैं, फिलहाल 50 प्रतिशत उपस्थिति के साथ स्कूल खोला जाना छात्र हित सही है। बच्चों के ग्रोथ के लिए उन्हें तीन दिन स्कूल का माहौल मिलना ही ज़रूरी है। तो इस प्रकार का कहा है आ, ये जो कि प्राइवेट स्कूल संचालक प्रमुख जो हैं उन्होंने। साथ में सरकार बच्चों की सुरक्षा को लेकर नहीं है गंभीर, ऐसा हेडिंग है। तो इसे देखते हैं। मध्य प्रदेश पालक महासंघ के अध्यक्ष कमल विश्वकर्मा का कहना है कि प्रदेश में लगातार स्थिति बिगड़ती जा रही है, लेकिन सरकार बच्चों की सुरक्षा एवं स्वास्थ्य को लेकर के बिल्कुल भी गंभीर नहीं नजर आ रही है। हम जल्द ही स्कूल बंद कराने की मांग को लेकर के मुख्यमंत्री सहित स्कूल शिक्षा मंत्री से मुलाकात करेंगे।
इस पर जल्द ही निर्णय नहीं लिया गया तो हम कोर्ट की शरण लेंगे। इस प्रकार का कहा है जो महासंघ है उसके अध्यक्ष, पालक महासंघ के अध्यक्ष कमल विश्वकर्मा का कहना है। वहीं हम देखते हैं जो नितिन सक्सेना है, जिला शिक्षा अधिकारी भोपाल, इनका स्टेटमेंट क्या है। फिलहाल अभी 50 प्रतिशत उपस्थिति के साथ स्कूल खोले जा रहे हैं। इसके साथ ही नियमित कक्षाओं के प्रकरण को भी समीक्षा की जा रही है। जो भी निर्णय होगा विभाग स्तर पर किया जाएगा। वहीं अन्य एक पालक का स्टेटमेंट है कि कोरोना की थर्ड वेव से बच्चों को ज़्यादा खतरा है। स्कूल भले ही 50 फीसदी क्षमता के साथ खोले गए हैं, लेकिन इनमें से कोरोना का खतरा कम नहीं हुआ है। बच्चों को जोखिम में डालना ठीक नहीं है, इस पर ध्यान देना ज़रूरी है। ये नारायण नगर से पूनम मिश्रा का कहना है। तो साथियों, शिक्षा विभाग से संबंधित लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलिए। साथियों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय।